चलिए बढ़ते आगे। बालाकोट एयर स्ट्राइक के अगले दिन पाकिस्तान के F-16 लड़ाकू विमान को मार गिराने वाले अभिनंदन वर्तमान को आज वीर चक्र से सम्मानित किया गया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उन्हें इस सम्मान से नवाजा है। बालाकोट एयर स्ट्राइक के समय अभिनंदन वायुसेना में विंग कमांडर थे और उन्होंने पाकिस्तान के F-16 को मार गिराया था। दरअसल 14 फरवरी 2019 को पाकिस्तान के आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद ने पुलवामा में सीआरपीएफ के काफिले पर फिदायीन हमला किया था। इस हमले में भारत के 40 जवान शहीद हो गए थे। इसी हमले का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए भारतीय वायुसेना ने 26 से 27 फरवरी की रात पाकिस्तान के बालाकोट में एयर स्ट्राइक की थी। भारत के इस हवाई हमले में पाकिस्तान में बैठे 300 से ज्यादा आतंकी मारे गए थे। एयर स्ट्राइक के अगले दिन 27 फरवरी को पाकिस्तान की वायुसेना ने भारत में घुसने की कोशिश की, लेकिन भारतीय वायु ने उसे खदेड़ दिया। तत्कालीन विंग कमांडर अभिनंदन उस समय मिग 21 उड़ा रहे थे। उन्होंने उसी विमान से पाकिस्तान के F-16 को मार गिराया था। हालांकि बाद में अभिनंदन का विमान पाकिस्तान की सीमा में क्रैश हो गया था, जिसके बाद पाकिस्तानी सेना ने उन्हें बंद बना लिया था। लेकिन भारत के दबाव में पाकिस्तान ने करीब 60 घंटे के बाद ही अभिनंदन को छोड़ दिया था।